हालो मैं देख स्टुडेंट्स हावरी ओल आए हुप कि आप से लिए फिट फाइन और पढ़िया होगी आज हम लोग शुरू करने जार है चैप्टर नूमबर सिक्टीन फ्रॉम सेवन स्टेंडर्ड जिसका नाम है नैचुरल रिसोर्स ठीक है अल्रीडी 15 चैप्टर कवर हो चार चैप्टर बाखी 15 चैप्टर कर रहा हो चाहिए बटल पर डाल दूब दीचे के डिसक्प्शन में डाल दूगा अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करो अपने सिक्स्टेंडर के साथ भी शेयर करना चलो थोड़ा से शुड़ू करते है चैप्टर को पढ़ना मगर उस यह सब क्या है अभी थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं वी गेट मेनी सब्स्टंस फ्रम नेचर से अब कभी सारी चीज़े मिल दिया वराइटी अब कभी सारे नेट्स को सैटिस्फाई करते हैं जैसे कि स्वाइल स्टोन मिनरल्स एयर्स वाटर प्लांट्स अनिमल्स अनिमल्स आगे हैं थोड़ा सा अगे बढ़ते हैं बढ़ते अगर अर्थ क्रॉस्ट की बात करोगे तो अर्थ का बद आप तो दिखते हैं क्या है अर्थ लिटोस्पेर ठीक है मतलब जमीने वाला पार्ट यह मिट्टी से बना हुआ है जमीन पर जो है उसके नीचे काफी मोटा क्रस्ट है हाड क्रस्ट है ठीक है इस लिटोस्पेर इस नॉट होमोजिएस बट इस मेड़ अप मतलब जो लिटोस्पेर हो एक जैसा इवनली नहीं समझ रहो बहुत सारी चीजों का मिक्स्चर है ठीक है मैनी टाइपस अप रॉक से मिक्स हो करके बना है रिसोर्सेस इन दो अर्थ क्रस्ट इंक्लिव्ड मिनरल्स ओर्स मिनरल ओल और फ्यूल रॉक्स वाटर इलिमेंट इक्सेटर जो चीज़े इसके अंदर मिलते उनका नाम दिया हुआ है अब एक एक करके हमें सबी चीज़े समझ नहीं है जैसे कि बात करेंगे हम मिनरल्स एं उनका वेल्ट ठीक है और यह बहुत ही इंपोर्टेंट जगह लेता है नैच्रल रिसोर्स में मिनरल्स मतलब तुम ऐसे समझा ना कॉल एक टाइप का मिनरल है ठीक है कोई बीचेज मिनरल से मिलता है मैं बताता हुआ तूम तो मिनरल्स आर सब्सक्राइब विरियोस प्रोसे यह मिलते हैं मैइनिंग से मिलते हैं मिन्रेल का इगजांपल कैलशियम भी ऐग थाप का मिन्रल समझ रहे हो only a few metal like for example gold, silver, copper, platinum and this month occur in free state in nature ऐसे कुछ ही है जो free state में मिलते हैं अम majority of the metal occur in form of compounds एक majority of metal जो है compound के form में मिलती है minerals that contain a high proportion of metal are called as quartz वो mineral जिनमें high proportion of क्या होता है metal होता है उसको क्या कहते है ores कहते हैं वो mineral जिसमें जादा से जादा metal मिलता है उसको ore कहते है, थीक है it is economical to obtain metals from ores, यह हम अगर metal निकाल रहे है ores में से, ores जिसमें जादा metals को क्या बोलते हैं, देखो, minerals यहां पर मैं क्या कहा रहा हूँ, minerals जिसमें जादा metal है उसको क्या कहते हैं, हम ore बोलते है, onceố बोलते है कलर, लस्टर, हाड़नेस, सेप, लेंथ, क्लिवेज और फ्रैक्चर एंड स्ट्रिक, अभी क्या बोलाईए, करेक्टरिस्ट्रिक, ठीक है, किसकी करेक्टरिस्ट्रिक, मिनरल्स की, वो कैसे पता चलती है, हमारे उसकी चमक नहीं की, उससे हो कितना हाड है, उसका शेप कैसा, वो लंबा है, उसका लेंथ कैसा है, उसका क्लिवेज कैसा है, उसका फ्रैक्चर कैसा है, उसका किस तरीके का तूटापन आया है, मतला किस तरीक से तूटता है, इनसे हमें उसकी प्रॉपर्टिस पता है, चल उत्रसा नीचे, अभी यहाँ पर एक एक्जांपल दिखा है, क the magma in the earth, magma earth का जो एक layer है, वहाँ पर फॉर्म होता है, earth crust and the lava from the eruption, ठीक है, और जो lava निकलता है, eruption सो उससे फॉर्म होता है, volcanoes when they cool and get transformed into crystal, मतलब जब यह सारी चीजे निकल के जब बाहर आती है, तो यह ठंडी होती है, और किस चीज में convert हो जाती है, crystals में convert हो जाती है, जैसे कि example के दिया magnite and mica दिया है, देखो, minerals are formed when the solid crystal remained behind after the process of evaporation, मतलब जमीन के उपर से पानी सूब लिया, पानी उपर evaporate हो गया, वैपर बन गया, और जो solid crystal रहे गया, उससे भी minerals बनते एक्जाम्पल के दिया, हलाइट and gypsum, अगला देखो, minerals get transformed from one form into another due to large changes in temperature and pressure, अगर अचानक से temperature और pressure में बहुत बड़ा बदलावाएगा, तो उसके कारण भी क्या होता है, minerals transform होते हैं, जैसे कि diamond दिया है, graphite दिया है, ये allotrop of carbon ही है, some living organism produce inorganic minerals, कुछ living organism है, जो कुछ inorganic minerals को produce करते हैं, example के लिए, corn cells, cells, etc, form protection of the body, ये जो cells अपने body के बनाते हैं, ठीक है, protection के लिए, ये भी minerals से बनाते हैं, समझ हो है, काफी simple है, अभी देखो, यहाँ पर क्या लिखा है, non metal minerals, कौन से कौन से है, mica है, sulfur है, gypsum है, potash है, graphite है, diamond है, flats पर, ठीक है, metal minerals काउन से, iron, gold, silver, oxide, magnesium, platinum, tungsten, energy वाला कौन से, coal है, mineral oil है, natural gas है, तो ये सारा जो example है, वो सब किसका है, mineral का है, अब कुछ जो minerals है, तुमारे, वो non metal वाले minerals है, ठीक है, कुछ जो minerals है, तुमारे, वो metal वाले minerals है, और कुछ जो तुमारे minerals है, उसमें से तुम्हें energy मिलती है, अब देखो यहाँ पर, gems and gems like minerals, मतलब gems तो तुम्हें पता ही, ये precious stones को gems कहते है, तो some important minerals like diamond, ruby, sapphire, imral, imral, जेड, jikron, jircon, जेड, jircon, sorry, और gems, ये gems है, and gems are in great demand, और ये gems बहुत ही ज्यादा demand नहीं होते हैं, यहाँ तक समझ मैं है, काफी simple है, अब थोड़ा सा नीचे जाते है, some important minerals and ores, हमें कुछ important minerals के बारे में पढ़ना है, और हमें उन कुछ minerals के जो ores है उसके बारे में पढ़ना है, पहला हमारा है iron ore, iron ore मतलब वो वाला mineral, जिसके अंदर iron नाम का मेंटल होता है, iron occurring in impure state is called iron ore, impure state में अगर iron मिल रहा है तो उसको iron ore कहते है, iron ore is used to make variety of articles from pins, छोटे pins से लेकर के heavy machinery, for example, farming implements, railway of railway tracks, etc, the four main ores of iron are magnetite, ठीक है, अब देखो, iron का छोटे pin से लेकर के railway के पट्री तक बनाने में काम आता है, यहाँ पे तुम देख सकते हो, ठीक है, बड़े-बड़े machines बनाने के काम आता है, अब देखो, यहाँ पे अगला जो है तुम्हारा है, वो manganese, manganese, अब देखो, manganese occur in form of its carbonate, silicate and oxide, मतब, manganese, जो है, manganese, जो metal है, वो तुम्हें किस में मिलता है, उसके किस form में मिलता है, carbonate के साथ combine रहेगा, silicon के साथ combine रहेगा, तो silicate और कभी-कभी oxide, कि oxygen के साथ combine रहेगा, तो oxide मिलता है, compounds of manganese are used in preparation of medicines and for giving a pink teenage to glass, ठीक है, कभी इसको use क्या करता है, medicine बनाने के लिए use किया जाता है, ठीक है, और pink teenage glass को देने के लिए, manganese is also used in electrical appliances, manganese का use, electrical appliances में भी किया जाता है, electrical applications में जिससे बिजली वाले चीज़ें बनता है, अगला है तुम्हारा bauxite, कि जो bauxite है, यह तुम्हारा aluminium का एक और है, ठीक है, bauxite is the most important ore of aluminium, ठीक है, it contains 55% aluminium, bauxite, इसमें 55% तक aluminium होता है, bauxite is a very good conductor of electricity and heat, bauxite जो है तुम्हारा बहुत ही आच्छा conductor of heat and electricity का, density is low, density काफी low होती है, density मतलब क्या होता है, mass upon volume, mass upon volume, तो mass upon volume जो density होता है, इसका काफी कम होता है, therefore it is used mainly in aeroplanes, ज्यादा से ज्यादा इसको कहां से यूज के जाता है, density कम है, मतलब उसका हलका होगा, ठीक है, अगर density किसी चीज़ का है, तो वो हलका होगा, अगर यही इतने ही अगला जो है, हमारो हो है, अभी हम लोग कोपर के बारे में देखते है, तो देखो क्या बुला है, copper is found in impure state in vicinity of iron and other minerals, तो जहाँ पे iron होता है, यहाँ पे copper तुम्हें impure state में मिलता है, copper is very good conductor of electricity, copper एक बहुत ही अच्छा conductor है, electricity का, therefore it is used to make electrical wires as well as in radios, electrical wires भी बनाया जाता है, इसे radios भी बनाया जाता है, टेलीफोन भी बनाया जाता है, वेहिकल्स भी बनाया जाता है, और कुछ kitchen की utensils और statutes भी बनाया जाता है, अगला है मिका, मिका एक ऐसी चीज है जो good conductor of heat है, लेकिन bad conductor of electricity, यह देखो क्या बोला है, मिका is bad conductor of electricity, its value depends on thickness of its layer, उसका layer का कितना thickness है, उस पर उसकी value depends करती है, मिका has many uses such as ayurvedic medicines, ठीक है, ayurvedic medicines में use होता है, dyes, dyes मतलब किसी चीज का dye बनाना, color करने के लिए या फिर किसी चीज को shape देने के लिए, electrical machines, electric machines बनाने के लिए, and equipment, wireless communication equipment, इक्सेट्राइन सब्सक्राइब का use होता है, wireless communication मतलब जिसमें wire का use नहीं किया गया है, now, मैं बसीने से लथ हो गया हूँ, ठीक है, now I hope कि तुम्हें यहां तक सभी चीज समझ में आ गई होगी, अब हम बात करेंगे fuel की, ठीक है, तो fuel मतलब क्या होता है, petrol, diesel, kerosene, नगरा जो तुम यूज करते हो, तो उसको fuels कहते है, ठीक है, देखो यहां पर क्या होला है, what is meant by fuels, fuels का मतलब क्या होता है, तुम्हें पता है, which natural resources do be use as fuel, हम ood का use करते है, as a fuel, हम CNG का use करते है, LPG का use करते है, methane, biogas का भी use किया जाता है, ठीक है, तो यहां पर देखो, क्या लिख है, various substances are used in day-to-day life for generating energy, energy generate के लिए यह करने के लिए बहुत सरी चीजों का use किया जाता है, this substance are called fuel, इनी substance को हम fuels पुलाते है, fuels are found in solid, liquid or gases state, fuel तुम्हें solid state में मिलता है, liquid state में मिलता है, gases state में मिलता है, अभी यहां पर बात हुई है, coal की, यहां पर किसकी बात हुई है, coal की बात हुई है, millions of years ago, forest got buried underground as a result of certain natural event, मतलब माल लोगी भूखम पाया है, फिर खुशता है, जिसके कान पूरा forest अंदर चला गया, layers of soil kept getting deposited over them, soil के layer आते चले गया, the very high pressure from the above and heat from the earth interior slowly transformed the buried plants into fuel, अब जो भी plants विगरा अंदर गया थे, उसके उपर से काफी pressure था, और अंदर से heat, अर्थ के अंदर जो mental, mental जो है, उसके कारण जो भी चीजों की बहुत गर्मी है, अर्थ के अंदर, उसके कारण उसको किस में convert हो गया, वो जो हमारी trees विगरा थे, वो fuel में convert हो गया, ठीक है, coal was first formed from that remains of those plants, this is why coal is said to be fossil fuel, अपी, coal ऐसे ही form गया, यह जो fuel बना था, इसको coal बोलते हैं, और यह क्योंकि fossil से बना है, fossil मतलब remains of living organism, living organism के कुछ remains रहे गया, remnants रहे गया, उसको fossil कहते है, तो इसलिए इसको fossil fuel भी कहा जाए, अब फोड़ा सा आगे बढ़ते है, I hope कि visible है, फोड़ा सा मुझे इसको इस तरफ लेना पड़ेगा, अब अब visible होगा, र आगे कोशिश करता है, बड़कर चाहदा बड़ा वीडियो बना लेगा, भी बार मिनिट का भी हो रहा है, 25-30 मिनिट के recording करेंगा, अगर नहीं होता है खतम, तो हम क्या करेंगा, दूसरे पार्ट में ले लेगा, तो हमने यहां तरफ को देख लिया, अभी देखो, यहां प विटेमिनेस कोल and anthracite are the various type of cool, यह थो नहीं में बहुत ने बाले हो, anthracite is the coal of highest grade, anthracite जो होता है, हाथी highest grade का cool होता है, coal is in a way of storehouse of carbon, coal basically storehouse का carbon का storehouse है, बतब coal basically carbon से बना होता है, it is burnt to obtain heat energy, जहां हम coal को burn करता है, तो में heat energy मिलता है, coal is used as a fuel, it is used as fuel in thermal power plant as well as run boilers and railway engine, coal का पहले ही यूज़ किया जाता है थर्ट ट्रेन को सरा ले लिए, coal का boilers में भी यूज़ किया जाता है, heat produce करने के लिए, coal से तुम अपने घर का खाना भी बना सकते हो, और thermal power plant जहां पे heat energy से क्या करते हैं, electricity energy में convert करते हैं, heat energy को electrical energy में convert करते हैं, वहाँ पे भी coal का यूज़ किया जाता है, ठीक है, coal is also used as a fuel for cooking and baking bricks, baking bricks मतलब जो हमारे जो इंट होते हैं, उनको पकाने के लिए, उनको कड़क करने के लिए, उसके लिए भी यूज़ किया जाता है, खाना बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता है, ठीक है, in large scale, the gaseous fuels producer gas and water gas are obtained from coal, अब यह जो gaseous fuels हैं, तुमारे काफी सारे producer gas है, ठीक है, water gas है, यह तुम्हें कहां से मिलता है, coal से ही मिलता है, ठीक है, coal से फ़र्म होता है, coke भी coal से फ़र्म होता है, coal as an energy source contribute greatly in industrial development, अब coal एक energy का ऐसा source है, जो industrial development में बहुत मदब कर चूँँ, now listen to me very carefully, पूड़ा का पूड़ा चप्टर में चाहों, तो एक बार रीड करके तुम्हें कहानी तर बता दो, मगर जस्ट तुम खाली 7th में होगा, इसलिए मैं एकनी मिहनत करता हूँ, हर एक लाइन को ऐसे highlight करता हूँ, क्या समझ में आ रहा है, तुम्हें इन सारी चीजों से, क्या समझ में आ रहा है, बहुत खुशी आ ली थी, बहुत सरे जानवरते हैं, आप जानवर कम होते जा रहे हैं, आप तो जानवर बच्चे ही नहीं है, जो भी है, ठीक है, फॉरमेशन अप मिनरल ओल और नैच्रल गैस असा दिखाया है, बट इनी वीच बे, अभी आई वॉन्टेट यो ऑल तुम खुद पढ़ लो, ज्यादा हादनी देख, क्या बोलो है, मिनरल ओल इस लिक्विड फ्यूल फांट बाइड डिपोजिशन और अगर अंदर चला ग मर गयते हैं, जो पानी में रहते हैं, तो उनका क्या हो, बोडी चला गया, समिन्थ के अंदर, layers of soil and sand get collected होगा है, उनके पर layers of sand and soil collect हो गया, due to high pressure and temperature, the remains of the dead animals transformed into mineral oil, यह जो animals के remains थे, वो high pressure and temperature के कारणकिस में transform हो है, mineral oil में transform हो है, simple है, कुछ hard है यहाँ पर, अब दिखाया it through oil wells, उसको oil wells से निकाला जाता है, mineral oil is found mainly in soil, sand, shade, shape, sandstone and limestone at the depth of about 1000 to 3000 meters, जदर 1000 से 3000 meter तक तुम अंदर जाते हो, तो तुम्हें इन सारे forms में, तुम्हें mineral oils मिलता है, mineral oil is also known as petroleum or crude oil, mineral oil को petroleum या फिर crude oil भी बोला जाता है, it is greenish brown in color, इसका color greenish brown होता है, petroleum is mixture of many compounds mainly of hydrocarbon type, hydrocarbon मतलब क्या होता है, जिसमें तुम्हारा hydrogen भी होगा, ठीक है, और जिसमें तुम्हारा carbon भी होगा, उसको बोला जाता है hydrocarbon, simple, अभी दिखो है, आपे क्या होता है, it also contains compounds of oxygen, nitrogen and sulfur, oxygen, nitrogen and sulfur भी होता है, इसमें ठीक है, petroleum is extracted through the oils, wells and refined from frictional distillation, frictional distillation में तुम्हें पढ़ाया है और अगर तुम्हें नहीं पढ़ाया है, तो तुम 8 standard में पढ़ने वाले हो, ठीक है, तो separate the other components, मतलब basically distillation मतलब एक process होता है, जिसमें हम कोई वीचे जो mixture को separate करना है, माल लो किसी वीचे को, जैसे माल लो अभी, ये वाला वो नहीं, ये example लिए बता रहा हो, माल लो तुम्ह और पानी है, अगर तुम्हें इसको separate करना है, तो तुम कैसे करोगी, evaporation करना है, तो ये एक type का distillation, मिक्स्चर को separate कर, चलो, अभी यहाँ पे जो बाकी जो भी चीज़ा है, तुम देख लेना, कफी simple है, कुछ hard hang, ओके, नाव यहाँ पे देखोगे, तो natural gas की बात हुई है, तो natural gas is an important fossil fuel, natural gas भी important fossil fuel है, found associated with petroleum in underground oil wells and some places in natural gas is alone, मतलब यह mineral oil के साथ associated मिलतार कभी-कभी अकेले भी मिलता है, ठीक है, the main component of natural gas is methane, ठीक है, या फिर ethane, propane and butane, अब यह क्या है, यह carbon, hydrocarbon के type है, तो यह hydrogen और carbon तो यह hydrocarbon है, इसके बारे में तो 9-10 में पढ़ने वाज़ा है, मैं ज्यादा detail में नहीं जाना चाहता है, यहाँ पर ठीक है, natural gas is found from the remains of organism buried deep underground and subjected to high pressure, वहाना natural gas कैसे found होता है, remains of organism buried deep underground and subjected to high pressure और high temperature जैसे, अभी तक cold बना था, जमिन के अंदर चला गया, high temperature, high pressure में बना, सेम वैसे ही बनता है, बाकी यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तुम लोग जो दो चीजों का यूज करते हो, एक है तुम्हारा CNG और एक है तुम्हारा LPG natural gas का type है, liquefied petroleum gas और CNG का वाता है, CNG का full form क्याता है, compressed natural gas हाँ, compressed natural gas यह जो तुम यूज करते हो, ठीक है, और यहाँ पर देखो LPG है, LNG मतलब liquefied natural gas है, एक LPG भी होता है, ठीक है, तो यह जो टा transfer होके आता है, फिर वो कहीं एक जीए पर आया जाता है, पेट्रोल कम पर और वहाँ पर underground बहुत सारे tank होते हैं, बड़े-बड़े, उसमें वो store होता है, फिर उससे हमारे गारी में उसको transfer कर दिया जाता है, जो cylinder में store किया जाता है, simple, चलो, अभी यहाँ पर कुछ करेक्ट अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बताया है, कुछ LPG के बारे में कुछ चीजे पताई है, I wanted you all to study this, liquified petroleum gas, जो तुमारे गारी यूज होता है, ठीक है, और एक सिगंड रूजा, बस, चलो, मैं उसमें कर देता हूँ, मैं ही तुम्हें, we have time, right, we have time, तो हम कर सकते है, अब देखो, liquified petroleum gas, LPG, petroleum gas is obtained during refining of crude oil, जब तुम crude oil जो उपर तुमने पढ़ा, उसको जब refine किया जाता है, उसको साफ किया जाता है, तब तुम्हें क्या मिलता है, LPG मिलता है, petroleum gas मिलता है, it is transformed into liquid state by subjecting it to high pressure and reducing its volume, इसके volume को कम किया जाता है, 1 divided by 240, इतना, और high pressure से इसका volume कम किय जाता है, और इसको क्या किया जाता है, liquid state में लेके जाया जाता है, it is stored in thick walls till cylinders that under pressure it remains in liquid state, इसको मोटे मोटे cylinder के दिवाल हो, उस cylinder में रखा जाता है, तुम्हारे गड़ पर जैसा आता है, ठीक है, कि वो liquid state में ही रहे, as it comes out of the storage of cylinder, it is transformed back into gas, जैसे वो cylinder से बाहर आता है, वो no pain, जिसमें C3H, जो भी होगा, ठीक है, 6 basically, ठीक है, C3H6, हाँ, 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 H8, हाँ, C3H8 होगा, बेसिकली इसमें, C3H8 होगा, और C4H10, butane, यह दो चीजे होती है, इसमें, यह क्या, hydrocarbon type है, जो तुम आगे चलके पढ़ोगे, बिसको टेंशन मत लेना, ठीक है, और यह ratio होता है, इसमें जादा पर खुशबूनी होती है, ठीक है, but a small amount of chemical ethyl, ठीक है, mercaptan, which has a strong characteristic, order is added to it, थोड़ी सी, यह usually तो यह orderless होता है, लेकिन इसके अंदर, क्योंकि यह ethyl, mercaptan, add किया जाता है, इसके लिए इसके अजीब सी बदबू होती है, इसके अजीब सी बदब बढ़ने से, ठीक है, ठीक हो पनी यहां तक समझ में आ गया होगा, देखो, the demand of for fuels has increased gradually due to rapidly growing population, but reserves of fuel are very limited, demand तो बढ़ती जारी है, लेकिन जो fuel available हो बहुत ही कम है, so it is becoming difficult to meet the increased demand, यह demand को fulfill करा बहुत ही मुश्किल हो गया, the likelihood of reserves getting exhausted is known as energy crisis, ऐसा बहुत जादा chances है कि यह सारे fuels खतम ह हो जा और उसकी को energy crisis कहते है, as the reserves of the fossil fuel, namely mineral oil and coal are limited and the demand is increasing, alternative fuels are coming into use, hydrogen, biofuels, methanol, wood, alcohol, ethanol, green alcohol or some other alternative fuels, अब क्योंकि लोगों को पता है कि एक नएक दिन यह fuel खतम हो जाने वाला है और इसकी demand बढ़ते जारी है, इसलिए कई सारे alternative आ गये हैं, यहां तो इंसर के नारे, now forest resources, अगला natural bio resources और यह खतम हो जाए रहती है, तो यह भी करी लेते हैं, तो one shot में chapter खतम हो जाएगा, अच्छा तुम्हें पता है, मेरे actually एक class है, that's the reason कि मैं कफ़ी घाई में, घाई में, घाई में पढ़ा रहा हो तुम्हें, पढ़ यार, अगर ऐसे मैं नहीं डालूँगा ना तो फि forest resources, जो forest है, तो में जो चीज़े मिलते हैं, इसको forest resources बोलते है, and extensive area of land covered by the variety of plants is called as forest, एक बहुत सारा जमीन का हिस्सा है, जो किस से covered है, पेड़ पॉदर से covered है, जिसको forest बोलते है, forest is a natural habitat of plants, animals and microbes, जोटे जानवर microbes ठीक है, animals, बड़े जानवर और कुछ plants रहते हैं, about 30% of the total land in the world discovered forest, 30% जो total दुरिया का land of forest से cover है, certain specific protective and productive function, अब जो forest है, वो काफी protective function करता है, जैसे तुम्हें position को control करता है, बारिश को लाता है, ठीक है, और कुछ productive function भी करता है, अब protective function of forest, यहां पे सारी चीज़े दी होई है, soil erosion को रूपता है, ठीक है, variety of water flowing to land को पताता है, यहां पे ब समझ जाओगे, and moving forward, medicinal plants, कुछ ऐसे plants भी है, जो तुम्हें मिलती है, forest महीं मिलती है, उसके वारे में mentioned, that is too simple, okay, उपढ़ के देख लेना तुम, अब बात करता है, यहां पे ocean resources, देखो यार, हमें पेड़ नहीं काटना चाहिए, उल्टा हमें पेड़ लगाना चाहिए, हमें पेड़ी काट दोगें, तो बहुत गडबर हो जाएगी, तो पेड़ लगाने की, लगाओ, rather than पेड़ काटना चाहिए, ठीक है, और थोरा pollution को भी, और population को भी control करना चाहिए, लोग बात करते है, ocean resources की, ocean resources मतला कौन से resources, जो तुम्हें ocean में मिल रहोंगे, we have learned that ocean occupy a great part of earth's surface than landers जमीन से भी जादा ocean है, तुम्हें पता ही है, अगर प्रिद्वी में देखोगे, तो थोड़ा सा ही जमीन है, वाकी तो पुड़ा ocean ही है, right, energy can be obtained on a large screen from ocean, ocean से बहुत जादा energy मिल रही जा सकती है, ocean waves at high and low tide of the ocean currents are being used for generation of power, ocean के जो waves होते हैं, high tide, low tide, उसका use किया जाता है, power generate कर होने के लिए, last year we have learnt something about, in this geography में तुमने कुछ पढ़ा होगा, इसके बारे में method of geographic पढ़ता ही, there are reserves of variety of natural resources in seawater and the bottom of sea and beneath the sap too, the resources are available for seas and ocean were cold as marine resources, marine resources, ocean के जमीन पे, seabed पे और ocean के अंदर कई सारे resources है, जिनको marine resources कहा जाता है, simple, चलो, यहाँ पर point क्या है, low और high tide के यूज़ पावर जन्रेट किया जा सकता है, कई सारे resources है, जिनको marine resources कहा जाता है, यह important दो point है, अभी देखो, यहाँ पर देखो, last ही page है, I think so, last ही page है, अभी देखो, क्या बोला है, minerals and bio resources, ठीक है, bio resources from ocean, के बारे में पढ़ना हमें, देखो, scientists believe the billions and tons of minerals are found dissolved in ocean water, अगर ocean water को बात करोगे, तो billions of tons, minerals उसमें dissolved है, there are large reserves of tin, chromium, phosphate, copper, zinc, iron, lead, manganese, sulfur, uranium, etc, इन सारी चीजों को, sea water में, mixture में मिलता है, यह सारी चीजों, in the ocean and sea beds, ठीक है, ocean मतलब, पूरा का पूरा सम, जो बही तुमारा समंदर बेगे रहा है, ठीक है, और sea bed मतलब, उसका, उसका यहाँ पे, जमीन सब मिलत ठीक है, we get many types of gems, conscious, cell, balls from the sea, यह सारी चीजों मिलता है, बहुत सारे gems, balls मिलता है, इस तरीके का cells मिलता है, ठीक है, there are large reserves of minerals, oil and natural gas at the bottom of sea, अगर अभी तुम मिल रहा था, वो भी sea के अंदर से निकाला जाता था, 1000 to 3000 के गहराई से, ठीक है, तो वो भी वही से मिल रहा है, we avail this by drilling oil and gas wells, तो हम समुंदर के अंदर hole करते हैं, ठीक है, हम drill करते है, oil well के लिए, gas well के लिए, वहां सारे हम निकालते है, अब यहां पर कुछ और भी लिखा हुआ है, we get many types of gems, ठीक है, और यहां पर लिखा है, real pearls are even costlier than gold, यह जो real pearls होते हैं, जो इस तरीक एक real pearls होता है, वो यार, अब आगे पढ़ते हैं, यहां पर कुछ फोटो दिखाया था, Indian first mineral oil well, इसका फोटो दिखाया था, इसको बोलते है, सागर समराथ, इसको कप drill किया था, 1974 में, और यह Bombay High Court के पास, at oil field called Bombay High Court, obtaining mineral oil and natural gas from the bottom of sea, तो यह पढ़ लो, तुम लो, नाओ यहां पर बोला है, mineral resources from ocean, and bio resources in ocean, mineral मतलब, जो minerals है, जैसे कि thorium, magnesium, potassium, sodium, sulfate, और bio resources जैसे कि, जिसमें जान है, जो living है, उसको bio resources बोलते है, जैसे कि, आप फिशस लिखाया है, dried Bombay Duck Powder, ठीक है, shells, fungi, shark and codfish, sea, cucumbers, जो bio मतलब क्या होता है, जो living है, biological, ठीक है, तो उसके बारे में आपर दिया है, now, यहां पर chapter होग हो खतम, ठीक है, marine occupation में fishing, यह main occupation होता है, salt farming, salt farming मतलब नमक निकालना, ठीक है, यह भी समुदर से आता है, पता है, ठीक है, sea tourism, यह भी एक टाइप का financial income का जरिया है, तो समुदर में लोगों को घुबाते हो, ठीक है, manufacturing, decorative articles, decorative articles बना होगी, यह भी एक तरीके का occupation है, जिससे लो मतलब sound bound जो है, थोड़े से important है, ठीक है, वो समझाना जरूरी है, यह जो natural resources का topic है, यह general awareness के लिए, तो कहां पर क्या मिलता है, वही समझाना है, कुछ ऐसा rocket science जैसा नहीं है, इसलिए मैंने पटक से खतम कर दिया, इसके बाद जो हम चैप्टर करेंगे, वो है chapter 17, बहुत देखो, आज पर literally time नहीं था, बट फिर भी मैंने रेकॉर्ड कर टेट आ दिया, इसलिए मुझे भी मोटिवेशन नहीं मिलता है, तो मजा भी आएगा बनाने में, राइट, सो लोग भी नहीं देखते है, डालने के बाद तो क्या ही मतलब निकलने है, आज़ो थेंक्यों ए क्या है, वोग रज़ देखते हैं, आजसे को आएगा एट, सम्क्राव कर दो आएगा दिया देखते हैं, अबिब देखते हैं, पिसलिए भी मुझे ग्रस देखते हैं, इसलिए इसलिए आएगा आएगा।